हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, इन वर्ड्स को आपको अच्छे से देखना है ताकि जब ये वर्ड्स आपके आगे लेसन में यूज़ होंगे तो आपको एक स्पाई की तरह इन वर्ड्स को कैच करना है, पकड़ना है और कमेंट बॉक्स में आके इनकी मीनिंग को कमेंट करना है। तो चलिए देखते हैं आप कितना अवेयर होके इस लेसन को सीखते हैं और कितने आप सही आंसर दे पाते हैं। चलिए शुरू करते हैं। बिफोर यू रीड, पढ़ने से पहले, you may know that the dog and the wolf are closely related. शायद आपको पता होगा जो डॉग होते हैं और जो वॉल्फ होते हैं वो एक दूसरे से बहुत ही ज़्यादा रिलेटेड होते हैं, एक जैसे ही लगते हैं, बहुत ही ज़्यादा सिमिलर होते हैं। You may also know something about how over the century, शायद आपको ये भी पता होगा, आप ये भी जानते होंगे कि किस प्रकार कई सदियों तक ह्यूमन बींग्स ने, इंसानों ने domesticated and tamed wild animals, कि किस प्रकार ह्यूमन बींग्स ने, इंसानों ने डोमेस्टिकेटेड बना के रखा, पालतू बना के रखा, अपने यूज़ में uh, उन वाइल्ड एनिमल को लेके आए। ये कई सदियों तक इंसानों ने uh, जो जंगली जानवर है उनको पालतू बना के रखा। जैसे कि आप देखते हैं बैलगाड़ी, इन सब काफ़ी चीज़ें हैं जिनका यूज़ पुराने समय में होता था जानवरों का, खेती में और भी कई चीज़ों में। तो here is a story about how the dog become a tame animal. यहाँ पे स्टोरी है जिसमें ये बताया गया है कि जो आज हम डॉगीज़ पालते हैं घरों में, जो डॉगीज़ हमारे इतने इम्पॉर्टेंट होते हैं, हमारे आ, हमारे इतने पालतू होते हैं और इतने वफादार होते हैं, तो वो किस तरीके से इतने हमारे वफादार बने और किस तरीके से पालतू बने। तो चलिए पीछे चलते हैं फ्लैशबैक में और देखते हैं कि डॉग के साथ ऐसा क्या हुआ था कि वो इंसानों का एक अच्छा वफादार जानवर साबित हो पाया और जो आज भी है। तो पीछे की स्टोरी ये देख रहे हैं हम, बहुत साल पहले क्या हुआ। तो how the dog found himself a new master, किस प्रकार जो डॉग है खुद अपना मास्टर फाइंड करता है, खुद अपना मालिक ढूंढता है, उसे ढूंढने की क्यों ज़रूरत पड़ती है, इस लेक्चर में हम समझने की कोशिश करेंगे। So students, dogs were once their own master. एक समय था कि जब डॉग्स अपने खुद के मास्टर हुआ करते थे and lived the way wolves do in the freedom, और उसी तरीके से रहते थे जिस तरीके से वॉल्व्स रहते हैं, आज़ादी में आज़ाद रहते थे, घूमते फिरते रहते थे, वॉल्व्स की तरह ही रहते थे। लेकिन फिर क्या हुआ अचानक, until a dog was born, फिर जब तक एक जो डॉग है वो जन्म लेता है, डॉग का जन्म होता है एक ऐसे कुत्ते का, who was ill pleased, ill pleased, जो कि इल प्लीज्ड है बहुत। इल प्लीज्ड का मतलब क्या होता है? नॉट हैप्पी, जो खुश ना हो अपनी सिचुएशन से, किसी भी चीज़ से इल प्लीज्ड है, जो खुश नहीं है, with his, uh, with, with this way of life, इस तरीके की ज़िंदगी से वो खुश नहीं है। He was sick and tired of wandering, वो थक चुका था और, अ, उसका वो बोर हो चुका था, थक चुका था। सिक का मतलब यहाँ पे, अ, आप बीमार नहीं बोलोगे, अ, बीमार नहीं हो, मतलब है यहाँ पे, इस, यहाँ पे सिक का मतलब है कि वो बहुत ही ज़्यादा ऊब चुका था, बहुत ही ज़्यादा आप कह सकते हो पक चुका था ऐसी ज़िंदगी से, टायर्ड हो चुका था, थक गया था ऐसी ज़िंदगी से। अबाउट बाय हिमसेल्फ, वो कैसी ज़िंदगी से पक गया था देखो, वो, अ, लुकिंग फॉर फूड, के खाने की तलाश करते करते थक गया था। And being frightened of those who were strong than him, stronger than him, और वो किस चीज़ से, अ, थक गया था कि बीइंग फ्राइटेंड, डरते हुए थक गया था उनसे जो उनसे ज़्यादा ताकतवर है। बार बार उनसे उसे डर लगता था, वो भागता था, तो इस वजह से जो डॉग है वो थक चुका था कि अब ऐसी ज़िंदगी बहुत हुई। ही थॉट, फिर उसने सोचा, इट ओवर, अब बस ख़त्म, अब बस हुआ कि अब इससे ज़्यादा नहीं। एंड डिसाइडेड दैट, और उसने ये फैसला किया, the best thing for him to do was to become a servant. फिर उसने फैसला किया कि सबसे अच्छा उसके लिए ये होगा कि वो किसी का सर्वेंट बन जाए, सर्वेंट यानी गुलाम बन जाए, जिसकी खिदमत कर सके, तो ताकि वो उसको खाना प्रोवाइड करे डॉग को और उसे कुछ काम ना करना पड़े। तो उसको सर्वेंट बनने की चाह होती है। और कैसा servant? One no one who was stronger than anyone on earth, और ऐसे का सर्वेंट बनना चाहता था जो स्ट्रॉन्गर हो, सबसे ताकतवर हो, एनी वन ऑन अर्थ, किसी भी जीव से जो धरती पर है उन सभी जीवों से सबसे ताकतवर हो। And he set out to find such a master, और उसने ऐसे मास्टर की तलाश करनी शुरू कर दी। Then he walked and walked, वो चलता गया चलता गया। And he met a kinsman of his, और फिर वो अपने ही संबंधी से, किंसमैन संबंधी से मिलता है। अ बिग वॉल्फ, जो कि एक बहुत बड़ा वॉल्फ यानी भेड़िया होता है। Who was a as strong as he was fierce, वो उतना ही स्ट्रांग था जितना कि वो भयानक दिख रहा था। फियर्स मीन्स भयंकर, भयानक, जितना वो भयानक दिख रहा था। Where are you going dog, The wolf asked, तुम कहाँ जा रहे हो कुत्ते? ये पूछता है वही वॉल्फ उस कुत्ते से, उस डॉग से। I am looking for someone to take up service with, मैं ऐसे इंसान को देख रहा हूँ जिनकी शरण में ले सकूँ, जिनका मैं गुलाम बन सकूँ, जिनकी मैं सेवा कर सकूँ। Would you like to be my master wolf? तो वॉल्फ से पूछता है कि आप मेरे मास्टर बनना चाहोगे? ये कौन पूछ रहा है? वही डॉगी जो आलसी डॉगी है और थक चुका है ऐसी ज़िंदगी से जिसमें उसे खाना ढूंढना पड़ता है और अपने से ताकतवरों को आ, से बचते रहना पड़ता है और इस तरह की ज़िंदगी से जो परेशान हो जाता है। फिर वॉल्फ क्या आंसर देता है, I don't see why not, क्यों नहीं, ज़रूर। द वॉल्फ सेड, वॉल्फ ने कहा ऐसा। एंड दिस अग्रीड अपॉन, और वो इस चीज़ पर राज़ी हो गया कि मैं तुम्हारा मास्टर हूँ और तुम मेरे सर्वेंट हो। The two of them went on together, अब वो दोनों चलते गए, आगे बढ़े यानी चलते गए। दे वॉक्ड एंड वॉक्ड, वो चलते ही गए चलते ही गए। And all of a sudden the wolf lifted his nose, अचानक क्या होता है, जो वॉल्फ होता है वो अपनी नाक को घुमाता है, लिफ्ट करता है, उठाता है। एंड स्निफ्ड, और सूंघता है। Darted quickly off the path and into the bushes, और डार्टेड यानी कि बहुत ही जल्दी भागता है, कहाँ पर, उस जगह पर, बुशेस की जगह पर, झाड़ियों में भागता है। And crept deeper into the forest, और वो जंगल की तरफ चला जाता है, जंगल में चला जाता है जल्दी से अंदर की तरफ घुसते हुए। The dog was much surprised, ये देखकर क्या होता है, डॉग को सरप्राइज हो जाता है, अरे ये क्या हुआ। What's come over you master, क्या हुआ, क्या चीज़ आ रही है। फिर ही आस्क्ड, वो डॉग पूछता है कि क्या हुआ मास्टर, क्या, क्या चीज़ आ रही है। What has frightened you so, तुम्हें किस चीज़ ने इतना डरा दिया। कांट यू सी, फिर वो वॉल्फ जवाब देता है, तुम नहीं देख रहे हो क्या, नहीं देख सकते हो। There is a big, there is a bear out there, वहाँ एक भालू है। And he might eat up both of us, और वो हम दोनों को खा सकता है। यू एंड मी, हम दोनों को, तुम्हें और मुझे खा सकता है। सीइंग दैट, ये देख, ये देख कर, bear was stronger than the wolf, कि बियर जो है, जो भालू जो है वो वॉल्फ से ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है, ये देखकर dog decided to take up service with him. तो डॉग डिसाइड करता है अब मैं इस बियर के शरण में चले जाता हूँ, इस बियर की सर्वेंट बन जाता हूँ, इसकी खिदमत करूँगा क्योंकि ये ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है, स्ट्रॉन्गर है और मुझे ऐसा ही मास्टर चाहिए था जो सबसे ताकतवर हो। तो अब डॉग को ये लगता है कि बियर सबसे ज़्यादा ताकतवर है। And he left the wolf and asked the bear to Be his master. फिर वो क्या करता है, उस, अ, बियर, उस वॉल्फ को छोड़कर और बियर के पास चले जाता है और बोलता है कि तुम मेरे मास्टर बनोगे। The bear agreed to this readily. तो बियर क्या होता है, अग्री हो जाता है कि हाँ क्यों नहीं, बिल्कुल बनेंगे। एंड, एंड सेड, और उसने कहा, let us go and find a herd of cows. तो फिर बियर कहता है उस डॉग से कि चलो हम ढूंढते हैं एक हर्ड, हर्ड यानी झुंड, किनका झुंड, काउज, गाओ, गायों का झुंड ढूंढते हैं। I will kill a cow, मैं एक काउ को मारूँगा, एक गाय को मारूँगा। And then we can both eat, eat our fill, फिर उसको मार के हम दोनों पेट भर के खाना खाएँगे। दे वॉक्ड ऑन, वो चलते गए दोनों। Soon saw a herd of cows, जल्द ही वो एक काउज का झुंड देखते हैं, गायों का झुंड देखते हैं। But just as they were about to come up to it, पर जैसे ही वो इनके पास पहुँचने वाले थे, they were stopped by a terrible noise, वो एक खतरनाक आवाज़ से रुक गए, आवाज़ सुनते ही रुक गए। द काउज वर मूइंग, जो गाय गायें थी वो चिल्ला रही थी। मुँह का मत-, मुँह जो का, काउ आवाज़ निकालती है उसको मुँह कहते हैं। हर, अ, एनिमल के साउंड के अलग-अलग नाम है, तो काउ जो साउंड निकालती है उसको मुँह कहते हैं। Loudly and running in the panic in the all direction, panic in all direction, वो तेज तेज़ी से चिल्ला रही होती है, बहुत ही ज़्यादा तेज़ चिल्ला रही होती है और भाग रही होती है टेंशन में, पैनिक में, यहाँ से वहाँ, ऑल डायरेक्शन, सभी दिशाओं में। फिर क्या होता है, the bear looked out from behind a tree, और जो बियर होता है ये सब चीज़ें देखता है एक ट्री के पीछे से, अ, खड़ा होके। And then he too run hastily deeper into the forest, और वो भी जल्द ही, अ, जंगल में भाग जाते हैं, भागने लगता है वो, देखो कुछ इस तरीके से। फिर क्या होता है, नाउ अब why did I have to come here, मैं यहाँ क्यों आया, said he to the dog, वो डॉग से कहता है, कौन, bear. It is the lion who rules the forest in these parts, जो लायन है वो इस एरिए में, इस पार्ट में राज करता है और मैं बुद्धू यहाँ पे आ गया, ऐसा सोचता है कौन, बियर। और ये बात किससे कह रहा होता है, डॉग से। The lion, who is he, ये क्वेश्चन पूछ रहा है कौन? डॉग। डोंट यू नो, अब ये आंसर दे रहा है, अ, वो बियर। डोंट यू नो, तुम्हें नहीं पता, he is strongest beast on earth, वो सबसे स्ट्रॉन्गर जानवर है इस धरती पर। फिर वही चीज again, well then I will say goodbye to you bear, तो मैं आपको गुड बाय कहूँगा। I want a master who is stronger than anyone on earth, मुझे एक ऐसा मास्टर चाहिए जो इस धरती पे सबसे ज़्यादा ताकतवर हो। And off the dog went to the ask lion to be his master, और उस बियर को छोड़ते हुए डॉग जाता है लायन के पास और कहता है कि क्या तुम मेरे मास्टर बनोगे। The lion agreed to it, और लायन राजी हो जाता है। And the dog stayed with him, और जो डॉग है उसी के साथ रहता है। And served him for a long time, और उसी की ही, अ, सेवा करता है बहुत समय तक, लॉन्ग टाइम, बहुत ज़्यादा समय तक। It was a good life, और उसकी ज़िंदगी अच्छी बीत रही थी। And he had nothing to complain of, और उसको किसी भी प्रकार की कंप्लेन नहीं थी, कोई भी परेशानी नहीं थी इस तरीके की ज़िंदगी से। For there was no stronger beast in the forest than the lion, और लायन से ज़्यादा कोई भी स्ट्रॉन्गर एनिमल बीस्ट नहीं था इस पूरे के पूरे फॉरेस्ट में, जंगल में। And no one dares, uh, touch the dog और offend him in any way, और किसी की हिम्मत नहीं थी कि कुत्ते को हाथ तक लगा दे और, अ, उसको नाराज़ कर दे। But one day the two of them were walking side by side along a path. एक दिन क्या होता है कि वो दोनों एक रास्ते पे अगल-बगल में चल रहे होते हैं, यानी कि एक साथ जा रहे होते हैं। That that ran amid bare cliffs, और वो एक तरफ जा रहे होते हैं, गए और वो बीच में पहुँच जाते हैं बेयर क्लिफ्स के। क्लिफ्स क्या होती हैं? चट्टानें होती है, चट्टानें, बहुत बड़ी चट्टानें। और जो बेयर थी यानी कि वहाँ पे कुछ भी नहीं उगा हुआ था, बिल्कुल एकदम नग्न थी, उस पर कोई घासें वगैरह नहीं थी, खाली चट्टानें थी एकदम। When all of a sudden the lion stopped, अचानक क्या होता है, जो शेर है वो रुक जाता है। He gave a great roar, और वो बहुत तेज दहाड़ता है। And struck the ground angrily, और ज़मीन पर पैर मारता है बहुत ही ज़्यादा गुस्से में।
With his paw with such force that a hole formed there. इतनी ज़ोर से वो पैर से लात मारता है ज़मीन पे कि वहाँ पे एक गड्ढा हो जाता है। Then he began to back away very quietly, और वो चुपचाप पीछे पीछे आने लगता है। What is it, क्या है ये? ये अब ये कुत्ता कह रहा है। मास्टर, ये क्या है मास्टर? Is anything wrong, क्या कुछ गलत हुआ है? आस्क्ड the dog, dog पूछता है, सरप्राइज्ड होके पूछता है कि क्या हुआ। I smelled a man coming this way, the lion said. और लायन क्या बोलता है, मैं एक आदमी को आते हुए यहाँ पे सूंघ सकता हूँ कि कोई आदमी आ रहा है। We, we would better run for it और we will be in trouble. हमारे लिए अच्छा होगा कि हम यहाँ से भाग लेते हैं, नहीं तो हम मुसीबत में आ जाएंगे। कौन कह रहा है ये? ये लायन कह रहा है, किससे? डॉग से। Oh well then I will say goodbye to you lion, I want a master who is stronger than anyone on earth. तो मैं आपको भी अलविदा कहूँगा लायन जी, और मैं क्योंकि मैं ऐसे मास्टर को, ऐसे मास्टर की तलाश में हूँ जो सभी से स्ट्रॉन्गर हो इस अर्थ पे। End of the day went to join the man. End of the day dog went to join the man. और उसको छोड़, यानी लॉयन को छोड़, कुत्ता इंसान के पास चले जाता है उसे ज्वाइन करने, यानी कि उसको कहने कि अब आप मेरे, अ, मालिक बन जाओ, मैं आपका गुलाम बन जाता हूँ। And he stayed with him, और इंसानों के साथ वो बहुत सालों तक रहा। एंड सर्व्ड हिम फेथफुली, और उनकी खिदमत करी उसने बहुत ही ज़्यादा फेथफुली यानी ईमानदारी से। This happened long long ago, और ये सब घटना बहुत बहुत साल पुरानी है, बहुत समय पहले हुई थी। But to, to this day the dog is man's most loyal servant. और इन दिनों जो डॉग है इंसान का सबसे वफादार, अ, जानवर या सबसे वफादार गुला-, ओ, नौकर है, गुलाम है, दोस्त है, आप कुछ भी कह सकते हैं। And knows no other master, और उसे किसी और मास्टर की ज़रूरत नहीं है, इंसान उसके लिए पर्याप्त है। तो ये थी एक स्टोरी जो कि कैसे एक डॉग अपने मास्टर को फाइंड करता है, ढूंढता है। तो आपने देखा कि किस प्रकार वो अपने मास्टर यानी कि इंसान के पास पहुंचता है अंत में, और इंसान का आज तक, अ, गुलाम बन के यानी कि, अ, इंसानों के साथ रहकर और इंसानों की सेवा बहुत ही ज़्यादा उनका फेथफुली।